हेलो बच्चों, कैसे हो? तो आज हम लोग एंडोजेनिक मूवमेंट अंतर्गत हालचाली याचा तिसरं लेक्चर बघणार आहोत, ठीक है। तो हम लोगों ने geography का फर्स्ट चैप्टर शुरू किया था जो बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, जो है एंडोजेनिक मूवमेंट। तो पहले दो पार्ट हो चुके हैं, ठीक है। तो ये जो एंडोजेनिक मूवमेंट का ये अब तीसरा पार्ट हम लोग कर रहे हैं, तीसरा और ये आखिरी पार्ट है, जिस पार्ट में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वोल्केनोज। क्या देखने वाले हैं हम लोग? वोल्केनोज, ठीक है। आपण बघणार आहोत ज्वालामुखी। आपण काय बघणार आहोत इथे? ज्वालामुखी, ठीक आहे। तर हा एक छोटा टॉपिक आहे आपला, ठीक आहे। तर सेशनला शेवटपर्यंत बघा, खूप सारे इंपॉर्टंट पॉइंट्स जे आहेत ते आपण या सेशनमध्ये कव्हर केलेले आहेतच, ठीक है। चलो चालू करते हैं। अभी बेसिकली देखना, हमारे जो वोल्केनोज है बेसिकली मैंटल से एरप्ट होते हैं। कहां से एरप्ट होते हैं? मैंटल से एरप्ट होते हैं in the form of hot solid, liquid and gaseous material, ठीक है। हॉट मतलब solid, liquid and gaseous material जो है वो जमीन के नीचे से, कहां से? मैंटल से। जमीन के नीचे से मतलब कौन से एरिया से? मैंटल से जो है वो अर्थ के सरफेस पे आते हैं। कहां पे? अर्थ के सरफेस पे आते, ठीक है। So this process is known as volcanic eruption. इसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं? Volcanic eruption. देखना मतलब नीचे से, जमीन के नीचे से ये क्या आ रहा है? मटेरियल सारा अर्थ के सरफेस पे आ रहा है, अर्थ के सरफेस पे आ रहा है, उसी को हम क्या बोलते हैं? वोल्केनिक इरप्शन, ठीक है। पृथ्वीच्या प्रावरणातून तप्त असे द्रव, घन आणि वायू रूपात पदार्थ पृथ्वी, पृथ्वीच्या पृष्ठावर फेकले जातात। या क्रियाला ज्वालामुखीचा उद्रेक होय, ठीक आहे। यालाच आपण काय म्हणतो? ज्वालामुखी म्हणतो। जेव्हा जमिनीच्या खालनं जे पण मटेरियल निघतं, ठीक आहे, ते एक तर सॉलिडमध्ये असू शकतं, लिक्विडमध्ये असू शकतं किंवा गॅस फॉर्ममध्ये असू शकतं। ते जमिनीच्या खालून जेव्हा आपल्या पृथ्वीच्या सरफेसवर येतं, ठीक है, सरफेस पे जब आता है तब उसको क्या बोलते हैं? वॉल्केनिक इरप्शन बोलते हैं, ज्वालामुखी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ज्वालामुखी, ठीक है। ड्यूरिंग दिस प्रोसेस, अभी ये पूरे प्रोसेस में वॉल्केनिक इरप्शन में क्या-क्या जमीन के नीचे से निकल के आता है? एक तो है वो ashes, water vapour, various types of poisonous and inflammable gases, hot molten magma, ठीक है। ये सारी चीजें जो है जमीन के नीचे से हमारे अर्थ के सरफेस के ऊपर क्या होती है? आ जाती है, ठीक है, याद रखना, ठीक है। वायु, ठीक है, ज्वलनशील, तप्त, ठीक है। म्हणजे बघा खूप सारे जे पॉइजनस गैसेस आहेत, ठीक है, पॉइजनस गैसेस है हमारे पास, मैग्मा है, ठीक है, वाटर है, वाटर वेपर है, सॉरी, एंड then उसके बाद एशेस है, ठीक है। तो बहुत सारे चीजें जो है वो जमीन के नीचे से हमारे अर्थ के सरफेस पे क्या होती है? आ जाती है, ठीक है। On the basis of eruption volcanoes can be divided into following types. तो वॉल्केनोज के कुछ टाइप्स होते हैं जहां पे हम लोग पहला देखने वाले हैं सेंट्रल टाइप और कोनिकल वोल्केनो। ठीक है, सिंपल है एकदम, कॉन्सेप्ट को समझ लो। देखना, अगर ये आपका वोल्केनो है, ये आपका कोनिकल है, तो यहाँ से, यहाँ से वोल्केनो क्या, मैग्मा क्या हो रहा है, बाहर आ रहा है। यहाँ से मैग्मा क्या आ रहा है, बाहर आ रहा है। एक सिंगल वेंट होता है, एक सिंगल ओपनिंग होती है जहाँ से ये वोल्केनो क्या आ रहा है, ये बाकी सारे मटेरियल्स क्या आ रहे हैं, वो बाहर आ रहे हैं। उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सेंट्रल टाइप बोलते हैं या तो कोनिकल वोल्केनो बोलते हैं। ठीक है, so the molten magma comes out through a pipe, एक सिंगल पाइप से, देखो यहाँ पे दिख रहा है, एक सिंगल पाइप से आ रहा है वो बाहर। ठीक है, एका सिंगल पाईप मधनं ते काय होतं, बाहेर पडत आहे। ठीक आहे, त्याला आपण काय म्हणतो, कोनिकल मॅग्मा। ठीक आहे, समजलं, कन्सेप्ट समजा। ठीक आहे, थिअरी तर इथे लिहिलेलीच आहे। ठीक आहे, तर इथे पाईप, सिंगल पाईप मधनं आपलं काय होतं, मॅ-, म-, मॉल्टन मॅग्मा जे आहे ते आपल्या पृथ्वीच्या सरफेसवर काय होतंय, येतंय। ठीक आहे, ओके। उद्रेकाच्या वेळी शिलारस भूपृष्ठांतर्गत मोठ्या नलिकेसारख्या, ठीक आहे, नलिकेसारख्या, ही न-, पाईप म्हणजे काय, नली, नलिकेसारख्या, नलिकेसारख्या भागातून वर येते। ठीक आहे, नलिकेसारख्या भागातून काय होतंय, वर येते। त्याला आपण काय म्हणतो, केंद्रीय ज्वालामुखी। त्याला आपण काय म्हणतो, केंद्रीय ज्वालामुखी। ठीक आहे, त्याला आपण काय म्हणतो, केंद्रीय ज्वालामुखी। ओके, चलो आता याचे एक्झाम्पल्स बघा काय, फुजियामा एक जापान में है, ठीक है, फुजियामा ये जापान में है, किलिमंजारो ये तांजानिया में है। ये इसके एग्जाम्पल्स है, ये दो एग्जाम्पल्स याद रखना। क्या पता आपको फिल इन द ब्लैंक्स में ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि फुजियामा माउंटेन ये कौन से कंट्री में है, वोल्केनो कौन से कंट्री में है, नॉट माउंटेन, वोल्केनो कौन से कंट्री में है, जापान में है। चलो जापान का फटाफट कैपिटल मुझे, अ, कमेंट करो। एंड किलिमंजारो ये कहाँ पे, तांजानिया, तो तांजानिया का कैपिटल क्या है वो भी मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में फटाफट। ठीक है, चलो ठीक है। <clears throat> उसके बाद है फिशर टाइप। फिशर टाइप क्या होता है, फिशर टाइप क्या होता है, फॉर एग्जांपल समझ लो, एक, अ, एक रफ आइडिया देता हूं मैं आपको कि ये समझ लो आपका ये वोल्केनो है, बट यहाँ पे क्या होगा, बीच बीच में से देखना, यहाँ पे क्या होगा, बीच बीच में से ऐसे क्रैक्स होंगे। क्या होंगे, क्रैक्स होंगे। मतलब जो मैग्मा है वो सिंगल, सिंगल वेंट से नहीं आएगा, ये बीच में बीच में जो क्रैक्स है उसमें से भी मैग्मा जो है अर्थ के सरफेस पे आता रहेगा। ठीक है, देखो यहाँ पे कुछ क्रैक्स दिख रहे हैं हमको, क्या दिख रहे हैं, क्रैक्स। जब वोल्केनो जो म-, मोल्टन मैग्मा जो है वो क्रैक्स में से जब बाहर आता है, वो जो स्प्रेड हो जाता है अर्थ के सरफेस पे, हम उसे क्या बोलते हैं, फिशर टाइप वोल्केनो, क्रैक्स। ठीक है, एक वर्ड याद रखना, क्रैक्स। ठीक है, भेगीय ज्वालामुखी। ठीक है, क्रॅक्स, तड्यांमधनं बाहेर पडतं ते। ठीक आहे, तड्यांमधनं बाहेर पडतं, बघा त-, तड्यांमधून बाहेर पडतो।
हे का एक नली नाहीये. आता बघा याच्यामध्ये काय होतं, एकच स्पेसिफिक नळी होती, एक स्पेसिफिक पाइप था जिसमें से आपका मोल्टन मैग्मा जो है बाहर निकल रहा था. बट यहाँ पे ऐसा नहीं होगा, ठीक है, एक स्पेसिफिक नली नहीं होगी, पाइप नहीं होगा, वो कहीं कई सारे क्रैक्स होंगे, तो उस क्रैक्स में से क्या होगा, क्रैक्स में से क्या होगा, मोल्टन मैग्मा जो है वो बाहर निकलेगा अर्थ के सरफेस से. बहुत सारे क्रैक्स होते हैं वहां पे, ठीक है, खूप सारे तड्या असतात, त्या तड्यांमधनं तो बाहेर निघत असतो, ठीक आहे, लक्षात ठेवा. ओके, डेक्कन प्लेट्यू, हमारा जो डेक्कन प्लेट्यू है वो उसी की तरह से बना हुआ है, ठीक है. डेक्कन प्लेट्यू देखो, as a result volcanic plateaus are formed, तो उसी का एग्जांपल क्या है, डेक्कन प्लेट्यू, जहां पे महाराष्ट्र है. महाराष्ट्र आज देखना कहां पे, डेक्कन प्लेट्यू पे है, ठीक है. तो डेक्कन प्लेट्यू ऑफ इंडिया ऐसे ही ऐसे ही फिशर फिशर वोल्केनो की वजह से क्या हुआ है, तैयार हुआ है. फिशर वोल्केनो की वजह से क्या हुआ है, तैयार हुआ है, ठीक है, याद रखना डेक्कन प्लेट्यू. उसके बाद अभी वोल्केनोस बेसिकली अगर देखेंगे तो हमको तीन टाइप के मिलते हैं डिपेंडिंग अपॉन पीरियोसिटी, ठीक है. कालावधी अनुसार, कालावधी अनुसार तीन टाईपचे वोल्केनोज आपल्याला बघायला भेटतात या पृथ्वीवर. एक तर काय है, एक्टिव वॉल्केनो. एक क्या है हमारे पास, एक्टिव वॉल्केनो जो रेगुलर रेगुलर इरप्ट होते हैं, रेगुलर आते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, एक्टिव वॉल्केनो, ठीक है. मतलब वो क्या है, रेगुलर आते रहते हैं प्रेजेंट टाइम में, ठीक है. इसका एग्जाम्पल क्या है, फुजियामा जापान में है, ठीक है. उसके बाद देखो कौन सा है, स्ट्रोम्बोली मेडिटेरियन सी पे है, ठीक है. तो एक कौन सा है हमारे पास, ऍक्टिव्ह है, ऍक्टिव्ह वोल्केनो, ठीक है. लक्षात ठेवा, आपल्याकडे एक कोणतं आहे, ऍक्टिव्ह वोल्केनो आहे, ठीक आहे. जागृत ज्वालामुखी, जागृत म्हणजे काय, रिसेंटली रिसेंटली या तो प्रेझेंट टाइम मध्ये तो इरप्ट होत राहतो. इरप्ट म्हणजे काय, त्याच्यातनं ज्वालामुखी फुटत असतो, ठीक आहे. प्रेझेंट टाइम मध्ये तो फुटत आहे, त्याच्यामुळे त्याला काय म्हणतो, ऍक्टिव्ह वोल्केनो, ठीक आहे. त्याचे एक्झाम्पल्स आपण काय बघितलं, माउंट फुजियामी मध्ये हा वोल्केनो आहे जपानमध्ये, ठीक आहे. अँड स्ट्रॉम्बोली हे मेडिटेरियन सी मध्ये आहे, ठीक आहे, लक्षात ठेवा. When a volcano has not erupted since long, खूप वर्षांपर्यंत तो वोल्केनो इरप्ट नहीं झाला है, ठीक है, नहीं झाला है, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, डॉर्मेंट, डॉर्मेंट वोल्केनो, ठीक है, डॉर्मेंट वोल्केनो बोलते हैं. क्या बोलते हैं, डॉर्मेंट, मतलब वो इरप्ट प्रेजेंट टाइम में वो इरप्ट नहीं हुआ है अभी तक, ठीक है. तो देखो ना हमारे पास कहाँ पे, इटली में है, कटमाई अलास्का में है, बैरन आइलैंड इंडिया में भी है, ये इंडिया वाला याद रखना, बैरन आइलैंड, ठीक आहे. काही काळासाठी शांत असतो व पुन्हा कधीतरी एकदम जागृत होतो, ठीक आहे, ठीक आहे. तर काही काळासाठी तो काय होतो, शांत असतो, म्हणजे वीस तीस चाळीस पन्नास वर्ष शांत असतो, पन्नास वर्षातनं एकदा फुटेल किंवा शंभर वर्षातनं एकदा फुटेल, ठीक आहे. त्याला म्हणतो आपण डॉर्मेंट, डॉर्मेंट वॉल्केनो, ठीक आहे, डॉर्मेंट वॉल्केनो. आणि काही वॉल्केनो असे असतात they have not erupted in the past since long time, आणि ते पुन्हा इरप्ट होणारच नाही, म्हणजे त्याला आपण काय म्हणतो, एक्सटिंक्ट.
वॉल्केनो, ठीक है, एक्सटिंक्ट वॉल्केनो म्हणजे आता हे कधी इरप्ट होणारच नाहीये। डॉर्मेंट म्हणजे काय? डॉर्मेंट मतलब क्या कि वो 100 साल में एक बार इरप्ट होगा, 50 साल में एक बार इरप्ट होगा, उसको बोलते हैं डॉर्मेंट वॉल्केनो। मतलब वो अभी, अ, उसका अभी जो इरप्शन है वो नहीं हुआ है, बट होने के चांसेस है फ्यूचर में, ठीक है। बट ये <clears throat> एक्सटिंक्ट वॉल्केनोज मतलब क्या, ये जो वॉल्केनोज है जिसके कोई चांसेस है ही नहीं इरप्शन के, ठीक है। देखना इसके एग्जाम्पल्स क्या है हमारे पास, माउंट किलिमंजारो, ठीक है, किलिमंजारो ये कहाँ पे, तांजानिया में। माउंट किलिमंजारो ये कहाँ पे, तांजानिया में, ठीक है, लक्षात ठेवा। ओके, चलो देखते हैं उसके बाद इफेक्ट्स ऑफ वोल्केनो। तो मतलब वोल्केनो जब आता है तो उसके इफेक्ट्स क्या होते हैं, ज्वालामुखीचे परिणाम, त्याचे परिणाम काय होतात। एक तर बघा तुम्हाला सगळ्यांना माहिती असेल ॲक्च्युली, अ, जीव धोक्यात जातो, लॉस ऑफ प्रॉपर्टी होते, लॉस ऑफ लाईफ होतं, इकॉनॉमिक डॅमेजेस होतात, ठीक आहे. अ, सुनामीज पण कधी कधी येतात, sometimes tsunamis get generated, tsunami पण कधी कधी येते, ठीक आहे, लक्षात ठेवा. Dust, smoke, gases, water vapour हे पण बाहेर येतं, त्याच्यामुळं आपलं जे पोल्युशन आहे ते पण खूप जास्त वाढतं, ठीक आहे, लक्षात ठेवा. Land may become fertile due to volcano ash, ठीक आहे, याची जी ॲश आहे त्याच्यामुळे ती सुपीक बनू शकते, फर्टाइल हो सकती है लैंड, ठीक है, फर्टाइल हो सकती है. Many minerals are formed near the earth surface because of lava, ठीक है, उसके वजह से मिनरल्स, मिनरल्स भी हमको, अ, मिल सकती है, ठीक है. न्यू लैंड इज फॉर्म, नवीन जमीन पण तयार होते, कारण की जो मोल्टन मॅग्मा है तो जमिनीवर जेव्हा पडतो तर एक नवीन जमीन पण बनून जाते, ठीक है. Lakes are formed at the mouth of the craters, तो लेक्स पण, अ, लेक्स भी उधर डेवलप होते रहते हैं. तो बहुत सारी चीजें जो है वो यहाँ पे होती रहती है, ठीक है. देखो ये भूकंप का परिणाम है, ये इफेक्ट्स है, ठीक है, लक्षात ठेवा. Okay, Andaman Nicobar islands are located to the south east of the mainland of India, ठीक है. अंडमान निकोबार आपको पता होगा ये आइलैंड जो है वो इंडिया के साउथ ईस्ट में लोकेटेड है. कहाँ पे? साउथ ईस्ट में लोकेटेड है. अगर आप ये देखोगे तो यहाँ पे ये यहाँ पे जो है आपके कुछ अंडमान निकोबार है बे ऑफ बंगाल में. कहाँ पे? बे ऑफ बंगाल में. तो ये साउथ ईस्ट है. ये कौन सा एरिया है? साउथ ईस्ट एरिया है इंडिया का, ठीक है. तो वहां पे कौन से हमारे पास आइलैंड है? बैरन आइलैंड है, ठीक है. इधर ही सिर्फ इंडिया का एक्टिव वोल्केनो, इधर ही सिर्फ इंडिया का एक एक्टिव वोल्केनो है, ठीक है. यहाँ पे देखो दिख रहा है ये अंडमान निकोबार, तो इधर ही सिर्फ इंडिया का एक्टिव वोल्केनो है. क्या है? एक्टिव, एक्टिव वोल्केनो है. क्या है? एक्टिव वोल्केनो है. This volcano was dormant for a long time, ठीक है, ये डॉर्मेंट था काफी समय तक, ठीक है. But in February 2017 it started erupting. But 2017 में क्या हो गया? वो इरप्ट हो गया, ठीक है. वो डॉर्मेंट था, शांत था बहुत सालों तक, बट 2017 में वो वापस क्या हो गया? इरप्ट हो गया. क्या हो गया? इरप्ट हो गया. Mainly dust, smoke and mud is coming out of its eruption. तो क्या क्या आ रहा है उस वोल्केनो से बाहर? डस्ट आ रहा है, स्मोक आ रहा है, मड आ रहा है, ठीक है. क्या क्या आ रहा है? डस्ट, ठीक आहे. काय काय येतंय? धूळ येते, धूर येतोय, त्याच्यानंतर चिखल बाहेर पडतोय. त्यातनं काय बाहेर पडतोय? चिखल बाहेर पडतोय, ठीक आहे. दोन हजार सतराला तो एकदा, अ, दोन हजार सतरा पासून तो इरप्ट होतोय, ठीक आहे, लक्षात ठेवा. ओके, तो चलो ये जो छोटा सा टॉपिक था वो, तो इसमें आपको कुछ चीजें हैं जैसे टाइप्स ऑफ वोल्केनोज याद रखने हैं. होमवर्क दे रहा हूं मैं. हमारे पास कितने टाइप्स ऑफ वोल्केनोज है, टाइप्स ऑफ वोल्केनोज, ठीक है.
उसके बाद हमको एक और चीज देखनी है, क्या? पीरियोडिसिटी। पीरियोडिसिटी पे जो उसका जो आता है, ठीक है, वोल्केनिक इरप्शन, तो उसके ऊपर कितने हैं देखना, कितने एक्टिव है, डॉर्मेंट है और एक्सटिंक्ट है। तो इसके एग्जाम्पल्स आपको पता होने चाहिए और ये आपके नोट्स में जरूर होने चाहिए। यही आपको एग्जाम्स में पूछने के ज्यादा से ज्यादा चांसेस यहाँ से है, ठीक है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। आई होप कि आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा, सेशन समझ में आया होगा। तो अगर आपके कोई भी डाउट्स है आप मुझे पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो तब तक ख्याल रखिए, सतर्क रहिए। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।